नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज के इस नई वीडियो में। दोस्तों अगर आप इंटर पास हैं और सरकारी नौकरी करना चाहते हैं तो आपको बता दें एक नई वैकेंसी निकल कर आ चुकी है, वो भी बिना परीक्षा दिए हुए आप सरकारी नौकरी कर पाएंगे। तो कौन से पोस्ट पर वैकेंसी निकाली गई है, कब से कब तक आप आवेदन कर पाएंगे, सैलरी आपको कितना मिलेगा, किस तरीके से चयन प्रक्रिया होगा, ए टू जेड जानकारी हम आपको बताने वाले हैं। तो इस वीडियो को आप एंड तक जरूर देखिएगा और अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिए ताकि जो भी लोग इसमें आवेदन करना चाहते हैं वो आवेदन कर पाए। तो चलिए तमाम जानकारी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो चलिए देरी के बिना करते हैं वीडियो का स्टार्ट। फाइनली दोस्तों क्या नई अपडेट निकल कर आ रही है, कौन से पोस्ट पे वैकेंसी निकल कर आ रही है, तमाम जानकारी हम आपको बताएंगे। तो वीडियो डिस्क्रिप्शन में हमने एक लिंक दिया है, जैसे उस लिंक पे क्लिक करेंगे डायरेक्टली आप इस वाले वेबसाइट पर चलेंगे और यहाँ पे आएंगे तो देख सकते हैं यानी कि बिहार विधान परिषद का ऑफिशियली वेबसाइट पर चलेंगे, जो कि हाल ही में एक नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है, जो कि इस नोटिफिकेशन का आपको ओपन कर देना है। अब इस नोटिफिकेशन में दोस्तों बताया गया जो भी वैकेंसी निकाली गई है बिहार विधान परिषद सचिवालय के अंतर्गत निकाली गई है, जिसका विज्ञापन संख्या है जीरो तीन स्लैश दो हज़ार तेईस है। दोस्तों ये वैकेंसी पहले से ही निकाली गई थी, लेकिन अब इसे सीट को भी बढ़ा दिया गया और आवेदन का जो डेट है उसे भी बढ़ा दिया गया है। जो कि अगर आप पुराने लोग होंगे तो आपको पता ही होगा ये वैकेंसी बहुत दिन पहले से निकाली गई थी, लेकिन इसका एग्जाम भी नहीं हो पाया था, तो इसमें सीट भी बढ़ा दिया गया और जो भी आवेदन का डेट है वो भी बढ़ा दिया गया है। जो कि आवेदन जो शुरू हो रहा है सोलह दस दो हज़ार चौबीस से शुरू हो रहा है और इसका आखिरी डेट यानी कि सोलह दस दो हज़ार चौबीस तक रखा गया है और आवेदन का अंतिम तिथि जो रहने वाला है यानी कि पच्चीस दस दो हज़ार चौबीस तक रहने वाला है। देखिए परीक्षा शुल्क आप जमा करेंगे उसका डेट बताया गया है, जो कि इसमें मेंशन किया गया है और ऑनलाइन आवेदन की जो अंतिम तिथि पच्चीस दस दो हज़ार चौबीस तक रहने वाला है, यानी कि आपको कम ही दिन मिल रहा है, लगभग दस दिन का टाइम मिल रहा है, तो जल्द जल्द आप आवेदन कर लीजिएगा। अब बात कर लेने वाले दोस्तों इसमें जो पोस्ट रहने वाला है यानी कि सुरक्षा प्रहरी सिक्योरिटी गार्ड का पोस्ट रहने वाला है, जो कि टोटल यहाँ पे देख सकते हैं पुरुष के लिए छप्पन रखा गया और महिलाओं के लिए सत्रह पोस्ट रखा गया है, जो कि एक स्वतंत्रता सेनानी का भी पोस्ट रखा गया है। और कैटेगरी वाइज बांट दिया गया है, जैसे अनारक्षित कैटेगरी से जनरल कैटेगरी चौबीस रखा गया है, जिसमें से महिलाओं के लिए आठ ही रखा गया है, अनुसूचित जाति के लिए आठ रखा गया है, जिसमें महिला के लिए दो रखा गया है, अनुसूचित जनजाति के लिए एक भी पोस्ट नहीं रखा गया। तो इसी तरह आप देख लीजिएगा कौन से कैटेगरी में कितना पोस्ट है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इस वैकेंसी के लिए अगर आप पहले आवेदन कर लिए हैं, पहले फॉर्म भर लिए तो आपको दोबारा फॉर्म भरने की आवश्यकता नहीं होगी, आप उसी फॉर्म भरेंगे तो उसी वे आप इसमें एग्जाम दे पाएंगे। अब चलिए इसके बारे में पूरे डिटेल्स में हम बात करेंगे कि इसमें किस तरीके से चयन प्रक्रिया होता है। तो इसके लिए जो पहले जो नोटिफिकेशन जारी किया गया था उसी के बिहेव पर हम आपको जानकारी बता देते हैं। अगर आप इसमें जानकारी फुलफिल कर देंगे तो आप आवेदन जरूर करिएगा, क्योंकि आज से इसको लेकर आवेदन प्रक्रिया शुरू हो जाएगा।
हालांकि दोस्तों बता दें, सीधे मेन बातें हम बताएंगे आपको, क्योंकि डेट वगैरह के बारे में आप तो जानिए गए, जो कि आपको देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले जो बात करें दोस्तों, आपको बता दें कितना पोस्ट पे वैकेंसी निकलने वाली है। जो पहले जो पोस्ट निकल, निकला था वो कम था, लेकिन अब इसे बढ़ा दिया गया। अब शैक्षणिक योग्यता के बारे में यहाँ पे बताया गया है, जो कि आप यहाँ देख सकते हैं। बताया गया शैक्षणिक योग्यता, बताया ऑनलाइन आवेदन भरने की अंतिम तिथि तक अभ्यर्थियों को निम्न शैक्षणिक, शैक्षणिक शारीरिक योग्यता होनी चाहिए। ऑनलाइन आवेदन भरते समय आवेदक को ऑनलाइन आवेदन पत्र विहित कॉलम में शारीरिक, शैक्षणिक शारीरिक योग्यता के संबंध पूर्ण सूचना देना अनिवार्य होगा। यानी कि जो भी फॉर्म भरे उस समय आपका जो भी कागजात है उपस्थित होना चाहिए, यानी कि जो भी आप इंटर किए हैं वो आपके पास सर्टिफिकेट वगैरह रहना चाहिए, उसके बारे में यहाँ पर जानकारी दिया गया। अब आइए थोड़ा समझते हैं, अगर सिक्योरिटी गार्ड के लिए आवेदन करेंगे तो इसमें आपको सैलरी के लेवल थ्री का सैलरी मिलने वाला है, जो कि इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर उनहत्तर हज़ार एक सौ तक का आपका सैलरी होगा। अब इंटरमीडिएट अगर पास है किसी भी सब्जेक्ट से तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। यानी कि शारीरिक मापदंड के बारे में बताया गया, यानी कि यहाँ से देख सकते हैं शारीरिक मापदंड पुरुष के लिए बोला गया कि ऊंचाई उनका जो होगा एक सौ सड़सठ दशमलव पाँच सेंटीमीटर होना चाहिए, और वहीं पे स्त्री के लिए बोला गया ऊंचाई एक सौ चौवन दशमलव छः सेंटीमीटर होना चाहिए। इसके बारे में यहाँ पर जानकारी बताया गया। वहीं पे तराई क्षेत्र अगर आप निवासी है तो आपको कुछ छूट मिलेगा, दो पॉइंट चार सेंटीमीटर का छूट आपको इसमें मिल जाएगा, जो कि एक सौ पैंसठ पॉइंट मतलब एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर आपका हो जाएगा अगर आप तराई क्षेत्र से आते हैं तो। वहीं पर छाती का आपका जो भी होगा छिहत्तर पॉइंट सात सेंटीमीटर हो, हो, होगा, इसमें दिया गया शारीरिक मापदंड, और इक्यासी सेंटीमीटर होगा। दृष्टि के बारे में बताया गया बिना चश्मे के दोनों आंखों से, यानी कि छः बटा बारह इसमें दिया गया जानकारी। वहीं पर शारीरिक दोष अवधि व्याधि मुक्त होना चाहिए, यानी कि मेडिकल जो भी होगा आपका स्वास्थ्य जो भी है शारीरिक स्वास्थ्य वो सही होना चाहिए, किसी प्रकार की बीमारी नहीं होना चाहिए, क्योंकि आप सिक्योरिटी गार्ड का जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हैं। ये जानकारी अगर आप एनसीसी का अगर आपके पास प्रमाण पत्र है तो आपको यानी कि जो भी प्राथमिकता दी जाएगी इसके बारे में जानकारी दिएगा। या अगर खिलाड़ी है, अगर विशिष्ट खिलाड़ी जिन्होंने राष्ट्रीय या अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर राज्य या देश का प्रतिनिधित्व किया है तो आपको यहाँ से प्राथमिकता दिया जाएगा। और वांछित योग्यता के बारे में बताया, अगर आप कंप्यूटर कोर्स किए हैं तो भी आप इसमें आवेदन कर सकते हैं, अगर नहीं भी है तो अगर आप केवल इंटरमीडिएट पास है तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। ये आपको एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट के बारे में जानकारी दिया गया। अगर आप कंप्यूटर कोर्स किए हैं तो भी आप इसमें लगा सकते हैं, प्रेफरेंस आपको ज़्यादा दिया जाएगा। तो ये जानकारी हो गया। अब बात कर ले दोस्तों आरक्षण के बारे में बताया गया, अगर आप बिहार, अगर आप बिहार के निवासी हैं तो आपको आरक्षण का लाभ दिया जाएगा, और अदर स्टेट से आते हैं तो आपको आरक्षण का लाभ नहीं दिया जाएगा। इसके बारे में ये जानकारी दिया गया। जो भी मेन मेन बातें हम आपको बता देते हैं ताकि आप इसमें आवेदन कर देंगे। ठीक, हम नीचे के स्क्रॉल डाउन करेंगे तो इसमें जो बोला गया उम्र सीमा यानी कि एक एक दो हज़ार तेईस को कम से कम अठारह और मैक्सिमम जो बताया गया अनारक्षित कैटेगरी के पुरुष के लिए सैंतीस, अनारक्षित कैटेगरी महिला के लिए और पिछड़ा वर्ग अत्यंत पिछड़ा वर्ग पुरुष एवं महिला के लिए चालीस रखा गया है। वहीं पर अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति पुरुष महिला के लिए बयालीस रखा गया है। ये उम्र सीमा के बारे में बता दिया गया है। जो भी आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ की गणना होगा मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट के आधार पर उम्मीदवार की जन्म तिथि के भी मतलब वहाँ से लिया जाएगा, मैट्रिक के आधार पर ही आपको गणना किया जाएगा।
ये जानकारी बताया गया। अब परीक्षा की जो भी आपका पद्धति होगा, सुरक्षा प्रहरी तथा यहाँ चालक के बारे में बताएगा, लेकिन हम केवल सुरक्षा प्रहरी के बारे में बात करने वाले हैं। तो यहाँ देख सकते सुरक्षा प्रहरी के पदों पर जो भी होगी सीधी भर्ती होगी, जो कि निम्न चरण में होगी, जो कि पहले परीक्षा ली जाएगी। बताया गया पहला जो होगा शारीरिक माप जांच होगा, यानी शारीरिक माप जांच होगा, और दूसरा यानी कि बोला गया साक्षात्कार यानी कि इंटरव्यू होगा। शारीरिक मापदंड में देख सकते हैं शारीरिक युक्त परीक्षा होगी और आपकी आधारित दौड़ भी होगी, आपको इसमें दौड़ भी होगा। दूसरे नंबर में आपका इंटरव्यू होगा, जो कि शारीरिक जो युक्ता होगा परीक्षा आपका पचास मार्क का होगा और इंटरव्यू आपका पचास मार्क का होगा। जिसमें यहाँ पे दौड़ के बारे में बताया गया कि कितना आपको दौड़ना है, तो दौड़ की बात करते हैं पचास अंक का दौड़ होगा, जिसमें सभी कैटेगरी पुरुष के लिए यानी कि एक, यानी कि एक किलोमीटर यानी कि एक मिलीमीटर दिया गया, यानी वन पॉइंट सात किलोमीटर अधिकतम छः मिनट में आपको दौड़ना है। अगर छः मिनट में कम से अगर आप दौड़ेंगे तो आपको उतना ही आपको अंक दिया जाएगा। जैसे कि मान लीजिए कि पाँच मिनट तक आप दौड़ देंगे तो आपको पचास अंक मिलेगा। पाँच मिनट से अधिक यानी जैसे पाँच मिनट बीस सेकंड में अगर आप दौड़ लगाते हैं एक किलोमीटर यहाँ से वन पॉइंट सात किलोमीटर तो आपको चालीस अंक दिए जाएंगे। वहीं पर अगर आप वन पॉइंट छः किलोमीटर आप दौड़ लगाते हैं तो यहाँ पे पाँच मिनट चालीस सेकंड में तो आपको तीस अंक दिए जाएंगे। इसी तरह यहाँ पे कैटेगरी वाइज यहाँ से महिला का भी बता दिएगा, जो कि आप यहाँ से देख सकते हैं। उसके बाद सारा मिलाकर आपका जो भी इंटरव्यू और ये दौड़ वगैरह मिलाकर आपका मेरिट तैयार किया जाएगा। उस मेरिट में जिनका ज़्यादा नंबर होगा उनको चयन कर लिया जाएगा, जो कि यहाँ पे बोला गया है। अब यहाँ से चालक के बारे में बताएगा तो फिलहाल हम तो केवल सिक्योरिटी गार्ड के, सिक्योरिटी गार्ड के बारे में बता रहे हैं। तो इस तरीके से आपका चयन प्रक्रिया होता है। दो ही प्रकार का आपका एग्जाम लिया जाता है, जो कि आप इसे देख सकते हैं, एक शारीरिक मापदंड दिया जाता है, एक इंटरव्यू लिया जाता है। तो अगर आप सुरक्षा प्रहरी के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो इसमें आवेदन कर लीजिएगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों, इसमें परीक्षा शुल्क के बारे में बोला गया है। अगर आप बिहार राज्य के निवासी, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति अभ्यर्थी हैं तो आपको चार सौ रुपया लगेगा। वहीं पर अदर राज्य से आते हैं, अदर कैटेगरी से आते हैं तो आपको आठ सौ रुपया लगने वाला है। तो इसके बारे में ये जानकारी दे दिएगा। उम्मीद करता हूँ आपको पूरी जानकारी समझ में आई होगी। वीडियो आपको यूजफुल लगा हो तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा ताकि सभी को इसके बारे में जानकारी मिल सके। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और भी डिटेल्स में अगर आपको जानकारी चाहिए तो वीडियो डिस्क्रिप्शन, दोस्तों इस वैकेंसी के बारे में और भी डिटेल्स में जानकारी चाहिए तो वीडियो डिस्क्रिप्शन में हमने एक लिंक दिया है, जिसे उस पर क्लिक करेंगे रिकॉर्ड में रिजल्ट के ऑफिशियली वेबसाइट पर चलेंगे और यहाँ पे पूरी जानकारी आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि देख सकते हैं रिक्त कुल पदों की जो संख्या यहाँ पे बता दिया गया है। और ऑनलाइन ऑनलाइन आवेदन सोलह अक्टूबर से पच्चीस अक्टूबर तक होगा। इसके बारे में पूरी जानकारी बताएगा तो एक बार यहाँ पे देख लीजिएगा। और नीचे की आपको ऑनलाइन अप्लाई का यहाँ पे लिंक देखने को मिल जाएगा। फिलहाल अभी तो इसको लेकर लिंक एक्टिव नहीं किया गया है, छः बजे के बाद इसका लिंक एक्टिव होगा तो वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। इसका ऑफिशियली वेबसाइट पर जाएंगे तो यहाँ से ऑफिशियली वेबसाइट का लिंक भी देखने को मिल जाएगा, जो कि इस पर क्लिक करेंगे तो इसका ऑफिशियली वेबसाइट पर चलेंगे और यहीं पर आपको लिंक देखने को मिल जाएगा, तो यहाँ से आप आवेदन कर लीजिएगा। फिलहाल चलिए वीडियो करते हैं समाप्त।